हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। न्यूज़ इन हिंदी में आपका स्वागत है। दोस्तों, जापान की मशहूर कार बनाने वाली कंपनी सुजुकी की बेहतर कार स्विफ्ट को भारत में बहुत पसंद किया गया है। बीते दिन कंपनी स्विफ्ट के हाइब्रिड वर्जन को भी लॉन्च कर दिया गया है। खबर है कि पिछले दिनों भारत में भी इस कार की झलक दिखी। हालांकि खबर है कि फिलहाल भारत में इस कार की टेस्टिंग चल रही है। स्विफ्ट कार को दो वेरिएंटल में लॉन्च किया गया है। फिलहाल इस कार को सिर्फ जापान में ही लॉन्च किया गया है। सुजुकी ने इसमें 91 एचपी पावर वाला इंजन दिया है, जिसमें 5 speed gear shift gear box से कनेक्ट किया गया है। इसे नए स्विफ्ट में इस्तेमाल के लिए S H V S mild hybrid के साथ कंफ्यूजन मत कीजिएगा, ये पूरी तरह से हाइब्रिड कार है जिसे पेट्रोल से ईवी मोड में स्विच किया जा सकेगा। नई हाइब्रिड कार में दो ड्राइवर मोड्स होंगे जो ड्राइवर को ईवी और पेट्रोल मोड में कंफर्ट देने के लिए लगाए गए हैं। कंपनी के दावे के मुताबिक नई स्विफ्ट 32 किलोमीटर माइलेज देने में सक्षम है। इसका मौजूदा स्विफ्ट से हल्का है। नई हाइब्रिड स्विफ्ट का वजन 1000 किलोग्राम से भी कम है। इस कार में सबसे खास बात यह है कि जब ये कार ट्रैफिक में चल रही होती है या धीरे चल रही हो तो इस कार का हाइब्रिड सिस्टम अपने आप कंबशन इंजन को बंद कर देगा और ईवी ड्राइविंग शुरू कर देगा। सड़क पर चल रहे लोगों पर नज़र रखने के लिए इसमें कैमरा और लेज़र सेंसर भी लगे हैं। दोस्तों, न्यूज़ पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़े रहें। नमस्कार।